Hey guys, welcome back once again. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक नई रिक्रूटमेंट के बारे में जो कि गृह मंत्रालय में आई हुई है एंड बहुत ही अच्छी वैकेंसीज होने वाली है। सैलरी भी बहुत ही अच्छी दी जाएगी आप लोगों को एंड क्वालिफिकेशंस वगैरह ज़्यादा नहीं मांगा गया है। तो यहाँ पे जॉब्स ही जॉब्स आपको देखने को मिलेगा, इसलिए आपको जल्दी करना है। जल्दी क्यों करना है? क्योंकि टाइम लिमिटेड है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं नंबर ऑफ पोस्ट की। देखो 1522 पोस्ट के लिए नई वैकेंसी आई हुई है जिसका जो है ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। एंड ऑनलाइन स्टार्ट तो आप ऑनलाइन तो कर दोगे, बट उससे पहले क्वालिफिकेशंस वगैरह क्या चाहिए, सैलरी क्या दी जाएगी एंड जॉब लोकेशंस क्या होने वाली है, किस तरह की पोस्ट होने वाली है एंड क्या आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, इससे रिलेटेड पूरी जानकारी आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा इस वीडियो में, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें, ठीक है। एंड अगर आप नए हो, पहली बार हमारी वीडियोज़ को देख रहे हो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करो अभी के अभी एंड बेल आइकन भी जरूर प्रेस करो। इससे क्या होगा कि जब भी कोई नई वैकेंसी आएगी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच पाएगा। अगर आपको वाकई में गवर्नमेंट जॉब्स की नीड है, अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं तभी आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वरना आप चाहें तो इस वीडियो को स्किप यहीं पे कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों को उस ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर ले जाना चाहूँगा जहाँ पे पूरी बातें बता दी गई है एंड ये सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से वैकेंसी निकाली गई है। दोस्तों सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन कैसे डाउनलोड करना है। अगर आप भी डाउनलोड करना चाह रहे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, बट डाउनलोड अब बाद में करना, पहले आप इस वीडियो को देखो। सबसे पहले देख सकते हो यहाँ पे government of India ministry of home affairs, जैसा कि मैंने आपको बताया गृह मंत्रालय की तरफ से, यानी सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब है एंड बहुत ही अच्छी जॉब्स होने वाली है। एंड अगर हम डिपार्टमेंट की बात करें, office of the director general Sastra Seema Bal की तरफ से रिक्रूटमेंट आई हुई है, ईस्ट ब्लॉक, ठीक है। एंड यहाँ पे बताया गया है online application are invited for filling the following post of constable, driver, laboratory assistant, veterinary, आया, carpenter, plumber, painter, tailor, cobbler, garden, cook, washerman, barber, waiter. यानी अगर हम पोस्ट की बात करें ना तो टोटल जो है 15 से 20 प्रकार की पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। कितने तरह की पोस्ट है? 15 से 20 तरह की पोस्ट है, ठीक है। आप सेलेक्ट आपको करना है कि आपका इंटरेस्ट किस पोस्ट में, आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हो, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि इसके लिए एलिजिबिलिटी क्या चाहिए। देखो नेशनलिटी चाहिए, सिटीजनशिप चाहिए, ठीक है। For the post of constable, laboratory assistant, ये जो भी पोस्ट है इसके लिए एक सिटीजन ऑफ इंडियन होना चाहिए। अगर आप इंडिया के सिटीजन हो तो आप इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड इसमें यह भी बताया गया है कि आप किसी भी स्टेट से हो, कोई इशू नहीं है, ऑल स्टेट का जो है कैंडिडेट इसके लिए जो है एलिजिबल होने वाला है। ऑल इंडिया की वैकेंसीज है तो कहीं से भी आप आवेदन कर सकते हो, ठीक है। For the post of constable, driver, veterinary, carpenter, plumber and जो इसके अलावा जो है बताया गया है a citizen of India, citizen of Nepal and citizen of Bhutan. यानी कुछ पोस्ट ऐसी हैं जिसके लिए नेपाल के कैंडिडेट, भूटान का एंड इंडिया का भी एलिजिबल होने वाला है, ठीक है। तो देख लेना कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो। अब हम बात कर लेते हैं नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की, क्या किस तरह की वैकेंसीज होने वाली है। देखो अलग अलग कैटेगरी में जो है अलग अलग पोस्ट की अलग अलग वैकेंसीज होने वाली है। अगर हम टोटल में बात कर लूँ तो 1522 पोस्ट के लिए वैकेंसीज है, ठीक है। नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है? 1522 है। बाकी आप डिटेल्स में देख लेना कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो और उसके लिए क्या है।
यहाँ पे जो आपको टेन परसेंट जो है वैकेंसी जो रिजर्व है फॉर एक्स सर्विसमैन के लिए, ठीक है। एंड उसके अलावा अगर आप O B C S C S T हो तो आप उसके लिए भी रिजर्वेशन का बेनिफिट्स मिलेगा, ठीक है। अब बात आती है कि भैया सैलरी कितनी दी जाएगी आपको, अगर आप अप्लाई करते हो, आपकी जॉब लग जाती है तो सैलरी क्या मिलेगी। तो यहाँ पे देखते हो जितनी भी पोस्ट है असिस्टेंट वगैरह के लिए, कारपेंटर प्लम्बर के लिए, इसमें जो है आपको इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सात सौ के बीच आपकी सैलरी होने वाली है, ठीक है। ये बेसिक पे की बात कर रहा हूँ, ठीक है। एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। देखो एलिजिबिलिटी में क्या है कि अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग है। सपोज करो अगर आप लेबोरेटरी के लिए अप्लाई करते हो तो उसके लिए अलग मांगा गया है, कांस्टेबल के लिए अलग मांगा गया है, एज अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग है। अगर आप कांस्टेबल ड्राइवर के लिए अप्लाई करते हो तो इक्कीस से सत्ताईस साल के बीच होनी चाहिए, मैट्रिकुलेशन पास होनी चाहिए और आपके पास एक लाइसेंस होनी चाहिए हेवी व्हीकल्स का, ठीक है। कांस्टेबल लेबोरेटरी के लिए अप्लाई करते हो तो मैट्रिकुलेशन चाहिए, अठारह से पच्चीस साल के बीच एज चाहिए and should have certificate in laboratory assistant course, ठीक है। तो इस तरह से बातें बताई गई है कि जिस किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो उसमें जो एक टेक्निकल डिग्री की जो है रिक्वायरमेंट मांगी गई है, इनसे बताया गया है, ठीक है। कुछ पोस्ट ऐसी भी है जिसके लिए किसी भी तरह की टेक्निकल डिग्री की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। एज रिलैक्सेशन देख लो, अगर आप एस सी एस टी हो तो आपको पाँच साल का मिलेगा, ओ बी सी हो तो तीन साल का मिलेगा, एक्स सर्विसमैन हो तो आपको तीन साल का मिलेगा। तो एज रिलैक्सेशन भी आप चेक कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद जो है और भी बातें बताई गई है, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस बताया गया है, किस तरह से अप्लाई करना है, कुछ डेफिनेशंस बताया गया है। फीस के बारे में आपको बता देता हूँ। यहाँ पे फ़ी जो है payable and mode of payment जो है आपका बता दिया है कि अगर आप अपर कास्ट हो, E W C E W S O and O B C category से कैंडिडेट हो तो आपको जो है हंड्रेड रुपीज़ पे करना है, ठीक है। अगर आप S C S T ex service man हो तो आपको कोई फॉर्म फीस पे नहीं करना है, यानी फॉर्म जो है आपका फ्री होने वाला आपके लिए, ठीक है। उसके बाद हम बात कर लेते हैं how to apply. देखो अप्लाई करना कैसे है, अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले ऑफिशियल वेबसाइट पे आना होगा, ठीक है। फिर उसके बाद जो है आपका पोस्ट सेलेक्ट करना होगा, candidates name, father's name, mother's name, date of birth, gender, nationality, यानी पूरा जो इन्फॉर्मेशन है वो आपको फुलफिल करना होगा। उसके बाद जो है आप आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। वेबसाइट का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको आसानी हो, ठीक है। दोस्तों एक अपॉर्चुनिटी है, इस अपॉर्चुनिटी को मिस मत करना। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया तो एक लाइक भी अभी के अभी करो, क्योंकि आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है कि इस तरह की वैकेंसीज के बारे में आप लोगों को बता पाता हूँ, ठीक है। तो जो जो बताया गया है इसमें सारी चीज़ें इन्फॉर्मेशन दे दी गई है, सब चीज़ के बारे में मैंने I hope बता ही दिया है। नोटिफिकेशन जो है टोटल अठारह पेज का जो है रिलीज़ किया गया है, तो अठारह पेज में बता नहीं पाऊँगा, ना काफ़ी लंबा हो जाएगा। जो मेन चीज़ है उसके बारे में आप लोगों को बता रहा हूँ एंड एग्जामिनेशन के बारे में बता दिया गया है। फॉर्म जो है ऑनलाइन स्टार्ट हो चुका है, आप जाके अप्लाई कर सकते हैं। उनतीस अगस्त से ही इस जो है फॉर्म स्टार्ट हो चुका था एंड कोई भी कैंडिडेट आसानी से जाके अप्लाई कर सकता है, ठीक है। अगर अप्लाई करने में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम होती है तो आप ज़रूर पूछ सकते हैं, ठीक है। मैं आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर करने की पूरी की पूरी कोशिश करूंगा। एंड क्वालिफिकेशंस के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि 10th है एंड उसके अलावा कुछ और भी बेसिक्स क्वालिफिकेशंस मांगे गया है, उसके बेसिस पे आप अप्लाई कर सकते हैं। एंड सिलेबस के बारे में भी आप चेक कर सकते हो किसमें क्या सिलेबस रहेगा, क्या पूछा जाएगा, उसके बारे में भी बता दिया गया है। एंड फीस के बारे में भी मैंने आपको बता दिया। फिजिकली स्टैंडर्ड है, कुछ पोस्ट ऐसी है जिसके लिए फिजिकली फिट होना बहुत ही ज़रूरी है, तो आप फिजिकली पे देख लेना कि किस पोस्ट के लिए फिजिकली फिट मांगा गया है फिजिकल, तो उसके लिए जो है आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है।
तो यहाँ पे सारी चीज़ें बता दी गई है, how to apply, apply कैसे करना है, एंड फॉर्म फीस क्या है, एज क्राइटेरिया क्या है, एंड क्वालिफिकेशंस क्या है, ठीक है। तो आप जाके अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड यहाँ पे कुछ और चीज़ें मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा कि सबसे पहले आपको अपना पोस्ट सेलेक्ट करना है कि आपकी क्वालिफिकेशंस क्या है, ठीक है। उस क्वालिफिकेशंस के बेस पे आप उस पोस्ट के लिए अप्लाई करना, तभी आपके लिए बेटर रहेगा। एंड लास्ट में मैं आप लोगों को डेट्स के बारे में बता देता हूँ। ये उनतीस जो है अगस्त से स्टार्ट हो चुका है एंड इसका जो है लास्ट डेट है वो सत्ताईस सितंबर रखा गया है। तो आपको क्या करना है, सत्ताईस सितंबर से फॉर्म पहले फॉर्म अप्लाई कर देना। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि जिस वैकेंसीज़ के बारे में मैंने आपको बताया है आप तक सही इन्फॉर्मेशन पहुँचाऊँ। अगर कोई डाउट्स है, कोई क्वेरीज है तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछ सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। Thank you so much. Link description में, वहाँ पे जाके आप हमारे telegram को भी ज्वाइन कर सकते हो एंड इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ऑफिशियल वेबसाइट पर भी जाके चेक कर सकते हो। Thank you so much.